नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। 2024 लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष की एकता में फूट पड़ती दिखाई दे रही है। जिस तरह से एक के बाद एक तमाम विपक्षी दलों के नेताओं के बयान सामने आ रहे हैं, हर कोई प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहा है। nitish kumar हो, Rahul Gandhi हो, mamata banerjee हो, अरविंद केजरीवाल हो या फिर इसके बाद अब एनसीपी चीफ शरद पवार हो। जी हां, राजधानी दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में आज एनसीपी का आठवां राष्ट्रीय अधिवेशन आयोजित किया गया है और इसमें एनसीपी के अध्यक्ष शरद पवार ने तमाम कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए ये कहा कि उन्हें इस बात का गर्व है कि पार्टी राष्ट्रीय स्वरूप में काम करना चाहती है और इसी के साथ-साथ उन्होंने BJP नीत केंद्र सरकार को भी चुनौती दी है। शरद पवार ने इस दौरान कहा कि अगर शिवाजी का इतिहास देखें तो उन्होंने दिल्ली की सत्ता को चुनौती दी, मराठा सरदारों ने भी दिल्ली की सत्ता को चुनौती दी और आज उसी दिल्ली में हमारी पार्टी का सम्मेलन हो रहा है। तो सवाल ये है कि शरद पवार क्या कहना चाहते हैं कि क्या वो भी दिल्ली की सत्ता को चुनौती देने आए हैं, क्या वो भी 2024 में खुद को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार देखना चाहते हैं? सवाल कई उठ रहे हैं। शरद पवार ने प्रधानमंत्री Narendra Modi पर निशाना साधते हुए कहा कि उन पर देश को गुमराह करने का आरोप जो है वो शरद पवार ने लगाया और कहा कि प्रधानमंत्री ने कहा था कि चीन की सेना अंदर नहीं घुसी थी, लेकिन अब साफ हो गया है कि उन्होंने गलत बयानबाजी की थी। चीन के मामले पर Modi सरकार की विफलता बिल्कुल साफ है। इस तरह से चीन के मुद्दे पर शरद पवार ने दरअसल घेरा है प्रधानमंत्री Narendra Modi को। लेकिन आपको बता दें, इसी मौके पर एनसीपी के नेता प्रफुल्ल पटेल ने कहीं ना कहीं ये संकेत दे दिए हैं कि पवार साहब जो हैं वो सबको मिलाकर रखते हैं, यानी वो 2024 में प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे। इस तरीके से उन्होंने बयान दिया है और कहा है कि nitish kumar, mamata banerjee, केसीआर, स्टालिन, अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव या Congress, सब लोग पवार साहब के पास आते हैं और उनका मार्गदर्शन लेते हैं, केवल इसलिए क्योंकि सभी दलों को ये लगता है कि पवार साहब ही ऐसे नेता हैं जो सबको मिलाकर रख सकते हैं। ये प्रफुल्ल पटेल की ओर से कहा गया है। आपको ये बता दें कि शरद पवार को भी 2024 लोकसभा चुनाव के लिए विपक्ष के संभावित प्रधानमंत्री का उम्मीदवार माना जा रहा है। लेकिन सवाल यहाँ ये है कि जो विपक्षी दल लगातार इस कोशिश में है, लगातार उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि एकता विपक्ष में होनी चाहिए प्रधानमंत्री को हराने के लिए, BJP को 2024 में सत्ता से उखाड़ फेंकने के लिए, लेकिन वो एकता कहीं भी नजर नहीं आ रही है, क्योंकि हर एक विपक्षी दल का नेता खुद को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार के तौर पर देख रहा है। फिर चाहे वो nitish kumar हो, जहां nitish kumar खुद को प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में स्थापित करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वहीं Congress party उनकी इस राह में स्पीड ब्रेकर का काम कर रही है, क्योंकि Congress party की ओर से लगातार ये कहा जा रहा है कि Rahul Gandhi जो हैं वही 2024 में प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे, यानी Rahul Gandhi भी प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं। वहीं आम आदमी पार्टी ये कह रही है कि जो अरविंद केजरीवाल है वो दरअसल प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे। यहां तक आम आदमी पार्टी के नेताओं की ओर से कहा गया है कि 2024 में लड़ाई केजरीवाल वर्सेस Narendra Modi होगी, ये उनकी तरफ से कहा गया है। वहीं mamata banerjee अलग प्रधानमंत्री बनने का सपना बुन रही हैं और उन्होंने दिल्ली की यात्रा भी वो कर चुकी हैं, जहां तमाम विपक्षी नेताओं से उन्होंने मुलाकात की थी और विपक्ष का एक और गुट तैयार करके वो खुद को उस गुट की मुखिया के रूप में स्थापित करके प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रही हैं। तो इस तरीके के दांव पेच लगातार तमाम विपक्षी दल के नेता चल रहे हैं। यहां तक कि आपको ये बता दें कि हाल ही में आ, समाजवादी पार्टी कार्यालय लखनऊ में आ, पोस्टर भी नजर आए, जिसमें अखिलेश यादव और nitish kumar एक साथ नजर आ रहे हैं और लिखा है कि यूपी प्लस बिहार गई Modi सरकार। इस तरह के पोस्टर भी दिखाई दे रहे हैं। तो सवाल यही है कि हर कोई प्रधानमंत्री बनने का सपना बुन रहा है, लेकिन विपक्ष का ये सपना कैसे साकार हो पाएगा कि अगर एकता में ही इस तरीके से सेंध लगेगी। और लगातार एनसीपी भी अब इस कोशिश में है कि शरद पवार को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया जाए। और आपको ये बता दें कि इस कड़ी में लगातार जो है शरद पवार का नाम एनसीपी के नेता ले रहे हैं, लेकिन इसे लेकर सियासी गलियारे में अक्सर उनकी तुलना nitish kumar और mamata banerjee जैसे नेताओं से की जाती है। शरद पवार को महाराष्ट्र की राजनीति का घाघ भी माना जाता है, बड़े चाणक्य के तौर पर उन्हें भी देखा जाता है। उनके आइडिया पर ही महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी गठबंधन बना था, जिसकी सरकार एकनाथ शिंदे के मुख्यमंत्री बनने से पहले थी। जाहिर तौर पर वही पवार ही थे जिनकी पहल पर गठबंधन में शिवसेना Congress शामिल हो गई थी। तो इस तरह से रणनीतिकार उन्हें भी समझा जाता है। और फिलहाल अगर मौजूदा वक्त में बात की जाए तो लगभग सभी विपक्षी दल BJP का मुकाबला करने के लिए उनके एक साथ आ जाने की पहल लगातार कर रहे हैं। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने मिशन 2024 को लेकर दिल्ली का दौरा हाल ही में किया, जहां उन्होंने तमाम नेताओं से मुलाकात की, फिर चाहे वो एनसीपी चीफ शरद पवार हो या फिर महासचिव सीताराम येचुरी हो। इसके अलावा डी राजा से भी उन्होंने मुलाकात की, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से वो मिले। इसके अलावा वो मेदांता में दरअसल मुलायम सिंह यादव भर्ती हैं, उनसे भी मुलाकात की और अखिलेश यादव के साथ वो बाहर निकले। तमाम नेताओं से मुलाकात करके मकसद साफ है कि विपक्षी एकता की बात की जाए, लेकिन Sonia Gandhi से उनकी मुलाकात अभी भी नहीं हो पाई है। क्योंकि Sonia Gandhi विदेश में हैं, तो ऐसे में समझा जा रहा है कि जब वो वापस लौटेंगी तो उनसे मुलाकात होगी। लेकिन फिलहाल स्थिति ये है कि Congress party कहीं ना कहीं स्पीड ब्रेकर का काम कर रही है, क्योंकि Congress party लगातार Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनते देखना चाहती है और यही वजह है कि इस तरीके से विपक्ष कहीं ना कहीं बिखरा हुआ है और BJP को हराना फिलहाल नामुमकिन सा दिखाई दे रहा है। जिस तरह से विपक्ष जो दावा तो ये करता है कि एकजुट है, लेकिन कहीं ना कहीं सभी का जो प्रधानमंत्री बनने का सपना है वो विपक्ष को कहीं ना कहीं फिलहाल बिखरता हुआ दिखाई दे रहा है। फिर चाहे वो mamata banerjee के बयान ही क्यों ना हो, mamata banerjee भी लगातार बयानबाजी कर रही हैं। mamata banerjee ने हाल ही में ये कहा था कि हम राज्य के विपक्षी घटकों को एक साथ चुनाव लड़ेंगे तो 2024 में लोकसभा चुनाव में BJP की सांसदों की टैली में 100 माइनस कर देंगे। यानी वो भी आह्वान कर रही है कि तमाम विपक्षी दल एकजुट हो जाएं और इस तरह से BJP को हराया जाए। लेकिन फिलहाल ममता का ये सपना भी साकार होता दिखाई नहीं दे रहा है। जिस तरह से आज एनसीपी के इस कार्यक्रम में प्रफुल्ल पटेल ने ये साफ कर दिया है कि शरद पवार ही तमाम विपक्षी दलों को सलाह देते हैं और कहीं ना कहीं एनसीपी अब शरद पवार को ही 2024 लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार देख रही है। तो आने वाले वक्त में क्या होगा ये देखना होगा, लेकिन फिलहाल विपक्ष बिखरा हुआ है, ये स्थिति नजर आ रही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।